एपिसोड एट की स्टार्ट में शीक्यू लिन से कहता है, अगर तुम्हें डूगू के पास जाना है तो पहले मुझसे पीछा छुड़ाना होगा। जिस पर वो कहती है, मुझे डूगू के पास जाना चाहिए, वो कितना स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, वो तुमसे ज्यादा पावरफुल है, साथ ही उसके पास यूनिकॉर्न आर्म भी है। जिस पर शीक्यू कहता है, मेरे पास भी यूनिकॉर्न आर्म है, मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ। जिसके बाद वो डूगू से लड़ने जाता है, लेकिन डूगू उसे बहुत मारता है और उसके यूनिकॉर्न आर्म पर पंच की बारिश करने लगता है और फिर उसका पैर पकड़कर उसे हवा में उड़ाते हुए दीवार की तरफ फेंक देता है, जिसके बाद वो उसे फुटबॉल की तरह किक मारकर दूर उड़ा देता है। ये सब देखकर लिन एकदम हैरान हो जाती है, लेकिन थोड़ी देर बाद शीक्यू अपना शर्ट निकालकर वहां आता है और पूरी ताकत के साथ डूगू से लड़ता है, जहां वो उसे इस बार बराबरी की टक्कर देता है और उन दोनों में खूब लड़ाई होती है। जिसके बाद वो दोनों एक दूसरे को मारकर दूर आ जाते हैं। तभी वहाँ चू आ जाती है, जो डूगू से कहती है, ये टाइम अपनी ताकत को बर्बाद करने का नहीं है, आपको मुरोंग बुला रहे हैं, हमें अभी किसी और काम पर ज्यादा ध्यान देना है। जिस पर डूगू शीक्यू से कहता है, तुम्हें तो मैं बाद में देख लूंगा। जिसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। अब लिन शीक्यू के गले पर चाकू रख देती है। ये देखकर वो उससे कहता है, मैंने डूगू को भगा दिया, तब तुम मुझे क्यों मारना चाहती हो? जिस पर वो कहती है, मेरे एक सवाल का जवाब दो, तुम्हें तो फैंगलियो ने वहीं स्टॉप कर दिया था, तो तुम इतनी जल्दी यहाँ कैसे आ गए? जिस पर शीक्यू कहता है, मैं इसके बारे में बाद में बताऊंगा, पहले तुम मुझे छोड़ दो। लेकिन वो नहीं छोड़ती, इसलिए शीक्यू उसे पकड़कर साइड कर देता है और उसे गोल घुमाकर वहाँ से चला जाता है, जिससे लिन को चक्कर आने लगते हैं। ये देखकर वो गुस्सा हो जाती है और गुस्से में शीक्यू के कपड़े लेकर वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ फैंगलियो और हान दोनों मैजिक हॉल की तरफ बढ़ने लगते हैं। तब हान फिर से फैंगलियो से पूछती है, क्या सच में तुम वो फैंगलियो नहीं हो जिससे मैं सोच रही हूँ? जिस पर फैंगलियो कहता है, क्या सच में मैं वैसा ही दिखता हूँ? तब हान उसे सारी बात बताती है कि काफी साल पहले चू मुझे और मेरी माँ के पीछे पड़ी थी, इसलिए हम दोनों वहाँ से भागकर दूसरे गांव में आ गए, पर वहाँ खाने पीने की बहुत ज्यादा कमी थी और एक दिन मेरी माँ बीमार हो गई, इसलिए मैं उनके लिए जड़ी बूटी लाने पहाड़ के ऊपर चढ़ रही थी, तभी मेरा पैर फिसल गया और मैं सीधे पहाड़ से नीचे गिरने वाली थी, लेकिन सही टाइम पर फैंगलियो ने मुझे बचा लिया। अब फैंगलियो उसे पीने के लिए पानी देता है, साथ ही वो उसे दिलासा भी देता है। पर कुछ दिनों बाद चू फिर से हान और उसकी माँ को पकड़ लेती है। वो उनसे कहती है, मैं तुम दोनों के पीछे इसलिए पड़ी हूँ क्योंकि तुम्हारे फादर टॉम के गार्डियन थे, लेकिन वो तुम्हारी माँ के प्यार में पड़ गए और उन्होंने गार्डिंग करना भी छोड़ दिया। वो गद्दार थे। हान चू को उसके फादर के बारे में बुरा भला कहने से मना करती है, लेकिन वो नहीं सुनती। वहीं ये बात छुप कर फैंगलियो सुन रहा होता है और वो हान को बचाने वहाँ से भागते हुए चू से लड़ने जाता है, लेकिन वो उसे मारकर दूर फेंक देती है। इसलिए हान उसके पास जाती है, पर अब चू हान की माँ को पकड़ लेती है और चू से कहती है, अगर तुम तुम्हारी माँ और इस लड़के को ज़िंदा देखना चाहती हो तो तुम्हें मेरे साथ चलना होगा, वरना मैं इन दोनों को ही मार दूँगी। जिस पर हान उसके पास जाने लगती है। फैंगलियो उसे मना करता है, लेकिन वो कहती है, मेरे पास कोई और रास्ता नहीं है, मैं नहीं चाहती कि मेरी माँ मारी जाए, साथ ही तुम्हें भी कुछ हो जाए। इसलिए वो उसका हाथ हटाकर चू के पास चली जाती है, जिसे देखकर फैंगलियो दुखी हो जाता है। अब प्रेजेंट सीन में फैंगलियो को अचानक सीने में दर्द होने लगता है। ये देखकर हान घबरा जाती है और जैसे ही वो उसके पास जाती है, ये एपिसोड यहीं एंड हो जाता है। Thanks for watching.